तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बता दू हमारे सेकंड चैनल ओपी टून्स पे एक एनिमेटेड सीरीज आ रहा है जिसका फर्स्ट एपिसोड 25 अगस्त को रिलीज होने वाला है तो अगर आप ये वीडियो 25 अगस्त के बात देख रहे तो आप ओपी ट डाउनलोडर, AI वीडियो जनरेटर, इस्टेबलाइजर, रिमूव बैग्ग्राउंड, बलर बैग्राउंड, वोकल रिमूव, आडियो डाउनलोडर और भी बहुत सारे फीचर्स आपको सिर्फ ये एक एप में मिल जाएंगे जिसके लिए आप अलग अलग अप्स डाउनल यहां पर software डाउनलोड हो चुका है, तो आप simply software को on करते हैं, तो software को on करते ही हमारे सामने कुछ एसा interface देखने को मिलेगा जो कि काफी easy to understand है, जैसा कि आप देख सकते हो यहां पर आपको screen recording को option देखने को मिल जाएगा, एंड उसके आप सब्ताइटल में का भी option देखने को म इंग्लिश सब्टाइटल है तो आप उसे हिंदी में ट्रांसलेट भी कर सकते हो उसके सबसे इंपॉर्टेंट आपको यहां पे AI वीडियो जनरेटर का उप्शन देखने को मिल रहे हैं तो मैं एक एक करके आपको इन सबी फीचर के बारे में थोरा थोरा एक्स्प्लेइन कर देता हूँ तो सबसे पहले आपको यहां पे स्क्रीन रिकॉडर का फीचर देखने को मिल जाएगा जो कि आप सबको पता ही है तो इसके एद यह वीडियो डाउनलोडर का फीचर आता है इससे हम अपने वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं एद उसके एद एए वीडियो जनरेटर में हमें सिर्फ अपनी स्क्रीप्ट को डालना होगा एद यह वीडियो अपने आप जनरेट करके देदेगा इसके आप blur background पे click करके आप background को blur कर सकते हो उसके next आता है vocal remover का feature तो इसके click करके आप simply किसी भी music या video से vocal को remove कर सकते हो तो इसका ही उस music remake में बहुत अच्छे से किया जा सकता है and उसके next feature आता है video से audio को extract करने का तो ऐसे ही आप देख सकते हैं नीचे भी आपको धेर सारे features देखने को मिल जाएंगे तो मैं एक एक के तो explain नहीं कर सकता हूँ बाकी आप यूज कर सकते हो बहुत easy to understand है अब मैं आपको इन में से कुछ feature का use करके दिखाता हूँ तो सबसे पहले हम subtitles maker का use करते हैं तो अब हम simply audio subtitles पे click कर देंगे तो जैसे कि आप देख सकते हैं तो यहाँ पे subtitles नीचे लगके आ चुके हैं तो मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ इसके लबा हम अपने subtitles के text का color भी change कर सकते हैं और उसका style भी choose कर सकते हैं अब इसके साथ हम इसे बहुत अच्छी अच्छी animations भी दे सकते हैं जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं तो आपको धेर सारे animations देखने को मिल जाएंगे तो आप इनमे से कोई try कर सकते हो तो अब मैं आपको बताता हैं text to speech के बारे में तो यहाँ पे simply मैंने एक voice को select कर लिया है और इसके लब आपको यहाँ पे man, woman and child का भी voice देखने को मिल जाएगा तो आप इनका use भी कर सकते हो अपनी वीडियो को बनाने के लिए तो ऐसे ही आप सभी AI features का use कर सकते हो तो यहाँ पे आपको धेर सारे AI features देखने को मिल जाएगे तो मैं सबको तो explain नहीं कर पाऊंगा बट आप इन सबका use कर सकते हो अपनी वीडियो को बनाने के लिए तो अब मैं आपको यहाँ पे कुछ कूल चीजे दिखाता हूँ तो यहाँ पे मीडिया पे क्लिक करने पे आपको यहाँ पे धेर सारे inbuilt background देखने को मिल जाएगे जिनका use आप कर सकते हो और यह copyrighted free होते हैं यहाँ पे gradient background, texture background, and landscape background, and animated background धेर सारे background आपको देखने को मिल जाएगे तो जिनका use करके आप अपने वीडियो को और next level बना सकते हो इसके लाब आपको यहाँ पे Pixabay का option भी देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पे भी आपको धेर सारे stock वीडियो देखने को मिल जाएगे इसके लाब आप यहाँ पे search videos पे click करकर search भी कर सकते हो अपने videos को अपने scenes के according इसके लाब आपको धेर सारे जीएवस भी देखने को मिल जाएगे और आप अपने scenes के according यहाँ पे search भी कर सकते हो जैसे यहाँ, मैं sad क्लिक कर रहा हूं तो यहाँ पर sad jf हमारे सामने आ गए है यहाँ पर audio पर भी आपको धेर सारे audios मिल जाएंगे यह सभी copyrighted free होते हैं यहाँ पर audio पर धेर सारे background music भी देखने को मिल जाएंगे जिनका यूज आप अपने वीडियो में कर सकते हो और यहाँ पर text पर क्लिक करने पर हमें धेर सारे text के style देखने को मिल जाएंगे जैसे कि आप देख सकते हो तो आप इन सभी के use अपनी वीडियो में कर सकते हो अपनी वीडियो को और अच्छा बनाने के लिए और आपको यहाँ पर copyrighting option भी देखने को मिल जाएंगे अपनी वीडियो को अपनी वीडियो को नेक्स लेवल एडिट कर सकते हो आप लोगों को यह पसंद आया होगा तो आप इस software का free trial भी यूज कर सकते हो और अगर आप सभी AI features के use करना चाते है तो आप इसको बाई भी कर सकते हो अभी इस software के उपर discount भी चल रहा है तो आप चाहो तो बाई कर सकते हो लिंक आपको description और comment के पिन में मिल जाएगा तो I hope यह वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी and comment करके जोरू बताना next वीडियो आप लोगो किस टॉपिक पे चाहिए और ओपी टूस चैनल को चेक आट करना बिल्कूल मत भूलना बागी दोस्तों मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बाई टेक क्यार